हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे यस लगभग 9 से 10 इंपॉर्टेंट स्टॉक्स को एंड कुछ बड़ी एक्टिविटीज़ आज के दिन बाजार में देखने को मिली उनको भी। तो चलिए स्टार्ट तो करेंगे, नो डाउट आज के दिन बाजार की ओपनिंग कैसे होगी इसके चांसेस तो हम सभी लोगों को पता ही थे, क्योंकि अमेरिकन बाजार ने कल के दिन बहुत शानदार तेज़ी दिखाई थी एंड वो तेज़ी को बरकरार रहते हुए यस क्लोजिंग भी दी थी। लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट की ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी, उससे भी ज़्यादा एक परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी। तो ऑलरेडी थोड़ा सा हम लोगों को अंदाज़ा था कि हमारे जो बाज़ार की ओपनिंग रहेगी वो शानदार यहाँ पे रहेगी। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात कर सकते हैं कि जो ओवरऑल बाज़ार चलेगा वो यहाँ पे अच्छा चल सकता है। इनफैक्ट नया हाईएस्ट लेवल हम लोग को आज के दिन भी बाजार में देखने को मिल सकता है। सो जैसे सोचा था वैसे हुआ, हाँ, बट बीच में हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि अच्छा खासा बाजार को तोड़ने की भी कोशिश की गई थी, जो कि आप देख सकते हो बीच में तो लाल निशान में बाजार जाते हुए देखने को मिला था। बट जैसे कि आपको पता ही है कि ओवरऑल जो सेंटिमेंट है बाजार के वो बहुत ही पॉजिटिव देखने को मिले। इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर बुल्स ने वापस क्या किया, बाजार को ऊपर लेके जाने की कोशिश की एंड ओवरऑल जो कंक्लूजन सामने निकल कर आया वो वही कंक्लूजन देखने को मिला। यस, बिल्कुल टॉप लेवल पे हम लोग को वापस एक और क्लोजिंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिली। मतलब डेली बेसिस के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो बाजार नया नया हाई लगाते हुए देखने को मिल रहा है। सो आज के दिन के भी परफॉर्मेंस की बात करें तो मार्केट का ऑल टाइम हाई कितना है, उन्नीस हज़ार eight fifty one point seven zero and आज के दिन का हाई कितना है, उन्नीस हज़ार eight fifty one point seven zero. मतलब यस, आज के दिन ही वापस बाजार ने क्या कर दिया, अपना ऑल टाइम हाई यहाँ पे लगा दिया एंड उसी के आसपास हम लोग को क्लोजिंग भी होते हुए देखने को मिली है। सो जो तेज़ी का जो माहौल है वो यहाँ पे बरकरार है, तो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है। नो डाउट मैं ये बार बार आप लोगों को कह रहा हूँ कि विदेश के ओर से ऐसा ही सपोर्ट अगर हम लोग को मिलता रहा तो हमारा बाजार बीस हज़ार को भी क्रॉस यहाँ पे कर सकता है। ठीक है, करेगा नहीं करेगा वो तो डिपेंड करता है बहुत सारे मल्टीपल सिचुएशन के हिसाब से। ठीक है, हमारा तो अल्टीमेट फोकस तो पोर्टफोलियो के हिसाब से यहाँ पे रहता है, बट ऑब्वियसली हम कह सकते हैं कि जब बाजार का ओवरऑल माहौल अच्छा रहता है तो अच्छा अच्छा हम लोग को तेज़ी भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, देन हम लोग बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज के रिजल्ट का रिएक्शन देखना बाकी था। तो LTTS की बात करें तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि लगभग पौने दो परसेंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। यहाँ पे भी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। बिल्कुल पीटी के करीब हम कह सकते हैं साढ़े बारह परसेंट के रिटर्न्स भी यहाँ पे मेरे ऑलमोस्ट अचीव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, क्योंकि ये भी स्टॉक ज़बरदस्त यहाँ पे गिरा हुआ था, आज भी ज़बरदस्त यहाँ पे गिरा हुआ ही है। ठीक है, तो मल्टीपल टाइम ये चीज़ें यहाँ पे करनी होती है। सो अभी भी देखा गया तो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे ओपनली अवेलेबल है, सिर्फ जल्दबाजी जो करेगा वो यहाँ पे पछता सकता है, जिसका नजरिया ही लॉन्ग टर्म का है वो यहाँ पे बेनिफिट यहाँ पे उठा सकता है। Then IndusInd bank के भी नंबर्स देखे गए तो बहुत अच्छे थे। एनपीपी की बात करें, प्रॉफिटेबिलिटी कमाल की थी, प्रोविजन भी नीचे गिरे थे एंड एनपीए भी नीचे गिरा था, तो एक्सपेक्टेड था कि अच्छा हरे निशान में तो परफॉर्मेंस रहना चाहिए। सो गैप अप बहुत ही तगड़ा गैप अप देखने को मिला, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। एंड उसके बाद की अगर हम लोग बात करें तो कंपनी ने क्या किया, खुद के जो परफॉर्मेंस है उसको यहाँ पे मेंटेन रखा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को यहाँ पे मिल जाती है। देन दोस्तों यस, एक बहुत अच्छा कमेंट भी, मतलब कमेंट्स में बहुत सारे कमेंट्स तो आते ही रहते हैं, बट यस कुछ यूनिक कमेंट्स आते रहते हैं, तो उनको भी मैं क्या करता हूँ वीडियो में ही कवर अप यहाँ पे कर देता हूँ, तो आपके डाउट भी क्लियर हो जाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो किसी ने ये भी सवाल पूछा, सर देखिए अभी indusind bank की बात करें तो यहाँ पे अलग-अलग एस्टिमेशंस लगाए जाते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो कैलकुलेशंस बताए जा रहे हैं वहाँ पे उन्होंने तो ईपीएस मिस कर दिए हैं, बट कुछ कुछ वेबसाइट के ऊपर हम लोगों ने देखे तो वहाँ पे तो बताया जा रहा था कि इनके अर्निंग्स अच्छा है, ईपीएस तो मीट हो गया करके, तो ये कुछ समझ में नहीं आया। तो मैं ऑलरेडी आपको बोल चुका हूँ दोस्तों, एस्टिमेट मतलब क्या होता है, हर किसी का अपना एस्टिमेट अलग-अलग होता है। आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये 100 तक चला जाए, कोई एस्टिमेट करेगा कि 120 तक चला जाए, कोई एस्टिमेट करेगा नहीं 80 तक चला जाए, तो डिपेंड करता है। सो हम लोग ओवरऑल क्या करते हैं कि यस जो एवरेज एस्टिमेट होता है, ठीक है, कि मतलब थोड़ा क्या क्या परफॉर्मेंस यहाँ पे आना चाहिए। कुछ कुछ लोगों के एस्टिमेट्स तो मतलब पूरा मतलब बोलते हैं ना आउट ऑफ ट्रैक ही रहता है, कोई 200 ही बोल देगा सीधा, तो थोड़ी ना हम लोग उसको यहाँ पे एंटरटेन करेंगे, हमें एवरेज परफॉर्मेंस देखना होता है। तो बताने का कुल मिला के बात क्या है दोस्तों कि एस्टिमेट मतलब ये कोई गारंटी वाली बात नहीं होती, हर किसी का एस्टिमेट अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। तो ये पॉइंट हम लोग को समझने यहाँ पे होता है। बट हाँ, अनुमान के हिसाब से अगर यहाँ पे हम लोग अगर एक सर्कल बना ले तो क्या-क्या नॉर्मल एस्टिमेट्स देखने को मिल रहे हैं, कोई 100 बोल रहा है, कोई 110 बोल रहा है, 105 बोल रहा है, 120 बोल रहा है, तो समझ में आ रहा है कि एक रेंज में है। कोई 40 बोल रहा है, कोई 50 बोल रहा है, कोई 200 बोल रहा है, तो ये टोटल आउट ऑफ सिलेबस है ना। तो इस हिसाब से ये एवरेज निकाला जाता है, तो उससे एक डेटा मिलता है। तो इससे एक बाजार में क्या होता है कि जो शॉर्ट टर्म वाले प्लेयर्स होते हैं वो अनुमान लगाकर ट्रेडिंग यहाँ पे करते हैं, लॉन्ग टर्म वालों का खेल तो टोटली डिफरेंट यहाँ पे होता है। सो आशा करता हूँ कि जिनका ये डाउट था, बहुत अच्छा यूनिक डाउट देखने को मिला, तो वो भी रिड्रेस यहाँ पे हो चुका होगा। चलिए आ जाते हैं tata elxsi के ऊपर। सिर्फ रिएक्शन देखना था कि कंपनी के नंबर के प्रति क्या रिएक्शन देखने को मिला है, तो ठीक है, जैसे नंबर थे वैसे रिएक्शन देखने को मिला है, फ्लैटिश परफॉर्मेंस है। icici प्रू की अगर हम लोग बात करें तो हाँ, इनके नंबर्स में हम लोग को अच्छी खासी गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी एंड उसी चीज़ के चलते मार-, मतलब मार्केट में तेज़ी होने के बावजूद भी ये स्टॉक पौने तीन परसेंट यहाँ पे गिरते हुए देखने को मिला है। सो लाइफ इंश्योरेंस में हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में थोड़ा बहुत तकलीफ देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, क्योंकि जो सरकार ने फैसला लिया था कि न्यू टैक्स रिजीम के चलते, तो इस चीज़ों के चलते क्या हो सकता है, इन कंपनीज को थोड़ा बहुत तो नुकसान यहाँ पे हो सकता है। देन हम लोग बात करेंगे Astral लिमिटेड, बहुत ही कमाल की शानदार पाइपिंग सेक्टर से रिलेटेड अगर हम लोग बात, कुछ सेक्टर ऐसे हैं ना दोस्तों जहाँ पे कोई बहुत बड़े लीडर, बहुत बड़ा लीडर मतलब क्या होता है कि हाँ लार्ज कैप कंपनीज लीडर नहीं है। मतलब अगर मैं बात करूँ फुटवेयर कंपनियाँ, फुटवेयर कंपनी के भी लीडर कौन रहते हैं, कभी बाटा रहता है, कभी रिलैक्सो रहता है, एंड वो कंपनियाँ कैसी है, मिड साइज की कंपनियाँ हैं, बट वही सेक्टर लीडर्स है। वैसे ही पाइपिंग सेक्टर की बात करें, अभी पाइपिंग में भी अलग-अलग चीज़ें आती है, मेटल वाले भी देखने को मिल जाते हैं, प्लास्टिक पाइप भी देखने को मिल जाते हैं, पीवीसी की अगर हम लोग बात करें, पीवीपी की बात करें तो येस उसमें ये Astral हम लोग को नंबर वन पे देखने को मिल जाता है। सिर्फ पचास हज़ार करोड़ का ही मार्केट कैप है, बट येस कंपनी बहुत ही शानदार है, उमदा परफॉर्मेंस रहता है एंड लगातार इसमें हम लोग को तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। जब जब इंटरेस्ट रेट कट से रिलेटेड हम लोगों को चीज़ें माहौल बनते हुए देखने को मिल जाता है तो तब तक हम लोगों को इस प्रकार की कंपनीज में और भी जोश भरते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन हम लोग बात करेंगे यस दोस्तों IPO के बारे में। सो आप सभी लोगों को पता ही है कि उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक इसका जो IPO है उसका अलॉटमेंट का जो स्टेटस है वो आज आपको पता चलेगा। एंड आपको बताना चाहूँगा यूजुअली अलॉटमेंट का स्टेटस लेट आता है, बट यस दोस्तों इस कंपनी के IPO का अलॉटमेंट का स्टेटस आ चुका है। सो ज़रूर आपको क्या ये IPO अलॉट हुआ या नहीं हुआ, अगर आपको अलॉट हुआ है तो आपने कितने डीमैट अकाउंट के थ्रू यहाँ पे अप्लाई किया होगा, मतलब थोड़ा बहुत बाकी लोगों को अंदाज़ा यहाँ पे आ जाता है, तो आप चाहो तो अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर कर सकते हो। बहुत सारे लोग ये भी पूछेंगे सर आपने क्या किया, तो जितने भी डीमैट अकाउंट थे मैंने सब में से अप्लाई यहाँ पे किया और स्टोरी हमेशा की तरह सेम ही है, आप सभी लोगों को पता ही है यस कि कुछ भी यहाँ पे अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिला है। ठीक है, तो बहुत ही अभी ज़्यादा हम लोगों को ये सारी चीज़ें ओवर सब्सक्राइब होती हुई देखने को मिल जाती है। एक ज़माना ऐसा था दोस्तों बहुत ही कम लोग हुआ करते थे। ठीक है, अब जस्ट इमेजिन करके देखो कि हार्डली किसी के पास एक डेढ़ करोड़ के आसपास ही डीमैट अकाउंट हुआ करते थे। ठीक है, एंड अभी की बात करें बारह करोड़ से भी ज़्यादा, जस्ट इमेजिन, मतलब कंपटीशन तो यहाँ पे बढ़ेगा ही बढ़ेगा। सो आप चालीस पचास बार ट्राई करोगे वो भी मल्टीपल डीमैट अकाउंट से, तब भी जाकर माइट भी आपका कभी लक चमका तो आपको शायद से IPO यहाँ पे मिल जाएगा, वो भी एक लॉट। सो ठीक है, ये तो लक की बात है, जैसे मैंने बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे बताया है। सो चाहो तो आप अपने एक्सपीरियंस को कमेंट में सेक्शन में यहाँ पे थोड़ा बहुत शेयर कर सकते हो। एनीवेज देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों केबल सेक्टर के बारे में। केबल सेक्टर के लिए आज का दिन बहुत ही शानदार यहाँ पे रहा, क्योंकि जो अलग-अलग ब्रोकरेजेस रहते हैं उन्होंने केबल वाली जो कंपनियां थी, ठीक है, वायरिंग केबल वाली कंपनी, यस, उनके टारगेट बढ़ा दिए। तो इसके चलते Polycab इंडिया आप देख सकते हो लगभग साढ़े चार परसेंट के आसपास, साढ़े चार सवा चार परसेंट बोल लीजिए, मतलब कल के दिन ऑलरेडी तेज़ था, आज के दिन और भी ज़्यादा तेज़ होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। समझ में क्या आ जाता है दोस्तों कि ये तेज़ी हम लोग पहले से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, कौन ब्रोकर कब क्या बोल दे, वी डोंट इवन नो. बोलने के लिए वो ये भी बोल सकते थे अरे नहीं ओवर हिट हो चुका है, यहाँ पे इसका टारगेट अभी हम नीचे कर रहे हैं, तीन हज़ार कर रहे हैं, हो सकता है ना, तो उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, वो चीज़ें यहाँ पे चलती रहेगी। आज नहीं चलेगी तो शायद से नेक्स्ट क्वार्टर में आ जाएगी, वो नहीं तो उसके नेक्स्ट क्वार्टर में, ठीक है। बट बताने का मकसद क्या है दोस्तों, अच्छे कंपनी में जाओगे ना आपका पैसा बन जाएगा। आपको सिर्फ एक ही काम करना होता है, क्या काम करना होता है, यस, बिजनेस को समझना होता है एंड उसमें पैसा लगाकर चुपचाप बैठना होता है। कभी-कभी होता है एक साल नहीं बनता है पैसा, दो साल नहीं बनता है पैसा, ठीक है, ढाई साल नहीं बनता है, तीन साल भी नहीं बनता है, बट अल्टीमेटली अगर आपका गोल सही है एंड अगर आपने सही कंपनी चुनी है, अगर आपके स्टडी परफेक्ट है, तो आपको फिर रिवॉर्ड यहाँ पे बाद में मिल ही जाता है। सो Polycab ने बहुत ही कमाल का शानदार परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाया है एंड ये और भी शायद से आने वाले समय तेज़ हो सकता है, क्योंकि बाकी ब्रोकरेजेस ने इसके टारगेट हायर लेवल पे कर दिए, मतलब जो जो उन ब्रोकरेजेस को फॉलो करते होंगे, रेटिंग एजेंसीज को फॉलो करते होंगे, ठीक है, ब्रोकर को फॉलो करती है, वो भी क्या करते हैं, वहाँ से इनफ्लो हम लोग को आते हुए देखने को मिल जाता है, ठीक है। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो केबल सेक्टर की बात करें तो Polycab के नीचे ही और एक कंपनी देखने को मिल जाती है, KEI Industries। ये भी मैंने आपको बताई थी, बहुत ही शानदार कंपनी। हाँ, नो डाउट Polycab की ये वन थर्ड है कंपनी, Polycab समवेयर अराउंड सिक्सटी है, ये ट्वेंटी के आसपास चलती है, बट येस इसका भी परफॉर्मेंस कमाल का रहता है, वैल्यूएशन भी इसके हम लोगों को कमाल के देखने को मिल जाते हैं। एंड KEI Industries का भी परफॉर्मेंस आज के दिन आप देख सकते हो साढ़े पाँच परसेंट की तेजी। रीजन वही है दोस्तों कि इनके भी टारगेट्स हम लोग को रिवाइज होकर ऊपर ही जाते हुए देखने को मिल रहे हैं। प्लस Polycab ने जिस प्रकार के नंबर दिए हैं year on year basis and short term estimation को भी उन्होंने बीट किया था हर पैरामीटर के हिसाब से, तो KEI से रिलेटेड भी उम्मीदें बढ़ती हुई देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो अगर आप चाहो तो इस कंपनी को भी स्टडी यहाँ पे कर सकते, कोई रिकमेंडेशन नहीं मेरे साइड से, बट ज़रूर स्टडी करना, ये भी एक अच्छी कंपनी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। Then अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों Havells इंडिया, अभी Havells इंडिया में और भी बहुत सारी चीज़ें आती है, ये सिर्फ केबल में काम नहीं करती है, अलग-अलग आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स जो यहाँ पे रहते हैं, स्विच, पंखा, फैन, सारी चीज़ें की बात करें, हाँ उसमें ये कंपनी आती है। इसके भी अगर हम लोग टारगेट्स की बात करें तो पॉजिटिव कमेंट्री हम लोग को अलग-अलग ब्रोकरेजेस, रेटिंग एजेंसीज की ओर से देखने को यहाँ पे मिल रही है। Havells की बात करें तो बहुत बड़ी कंपनी है, मतलब अगर आप चेक करोगे तो 85,000 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो इन-, इसकी अगर हम लोग एक्सपेक्टेशन की बात करें, ठीक है, तो आपने यही एक्सपेक्टेशन करना चाहिए कि पाँच साल में हमें डबल दे दे करके। अगर ये पाँच साल में डबल दे रहा है मतलब ये अपना जो परफॉर्मेंस है उस हिसाब से एकदम सही चल रहा है करके। अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं मुझे पाँच साल में चार सौ परसेंट दे दे तो सॉरी बॉस, आप गलत स्टॉक को पिक कर रहे हो, तो फिर आप लोगों को KEI Industries या फिर Polycab के लिए शिफ्ट करना पड़ेगा, तभी जाके वो सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। तो कंपनियां बुरी नहीं होती दोस्तों, हमें हमारे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से कंपनियां चुननी होती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे होती है। बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ पाँच सौ हज़ार परसेंट के एक्सपेक्टेशन रखते हैं और लार्ज कैप में निवेश करते हैं। अरे लार्ज कैप उतना नहीं देगा आपको, लार्ज कैप का एवरेज रिटर्न देने की क्षमता होती है पाँच साल में डबल, दैट्स इट. उससे ज़्यादा चाहिए तो फिर आप लोगों को नीचे नीचे जाना पड़ेगा, मिड कैप, उससे भी ज़्यादा चाहिए तो स्मॉल कैप, फिर और चाहिए तो माइक्रो, एंड उससे भी ज़्यादा चाहिए तो नैनो। ऑब्वियसली रिटर्न्स वहाँ पे जितना ज़्यादा उतना रिस्क भी ज़्यादा, आपका पैसा पूरा डूबने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ये भी पॉइंट हम लोग को पता होना चाहिए। जाते जाते आखिरी स्टॉक को कवर करेंगे I E X Indian Energy Exchange. कल के दिन की अगर हम लोग बात करें, नो डाउट रिपोर्ट के जरिए खबर सामने आई थी कौन सी, कि हाँ फिलहाल तो वर्क इन प्रोग्रेस यहाँ पे चल ही रहा है, अ, सुपर एक्सचेंज बनाने से रिलेटेड कपलिंग की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एंड अगर वो चीज़ अगर सच साबित हो जाती है तो IEX को बहुत बड़ा झटका यहाँ पे लग सकता है। बट ये खबर सामने आने के बाद IEX के शेयर, मतलब अनऑफिशियल खबर थी, बट देखा गया तो IEX के शेयर में आज हम लोगों को कोई मेजर कोई ऐसा रिएक्शन देखने को यहाँ पे नहीं मिला करेक्शन के हिसाब से, ठीक है। तो जब वो ऑफिशियल खबर सामने आएगी तभी हम लोग को मेजर रिएक्शन देखने को मिल सकता है। एंड ऑलरेडी अगर देखा गया तो स्टॉक में हम लोग को ज़बरदस्त यहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी जब खबर यहाँ पे आई थी तभी। सो जस्ट फोकस रखने वाली बात है, अभी वो खबर कब आएगी ये भी बहुत सारे लोग टाइम पूछ रहे थे, तो दोस्तों टाइमिंग किसी को भी यहाँ पे नहीं पता है, आने के लिए कल भी आ सकती है, परसों भी आ सकती है, ठीक है, ये एक महीने बाद भी आ सकती है, डेढ़ महीने बाद, दो महीने बाद भी यहाँ पे आ सकती है। यही तो सबसे बुरी बात होती है दोस्तों कि बाजार में जब अनसर्टेनिटी क्रिएट हो जाती है तो बहुत सारे शेयर होल्डर इसीलिए क्या कर देते हैं, उस पर्टिकुलर स्टॉक से किनारा हो जाते हैं। सो देख लेते हैं, ये तो इफ बट वाली बात है, क्या होता है करके। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपर्ली कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को प्रोवाइड कर दी जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को थोड़ा सा आसान भाषा से जान सको एंड सीख सको। सो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।